समाजिक मुद्दे पे सोसल फिल्म कह सकते हैं और इसमें बहुत ही सोसल इसूज को उठाने की कोशिश की भी है बहुत जादा डिटेल अभी मैं बता नहीं सकता हूं चुकि एक बहुत सर्प्राइज है फिल्म में इसके अंदर जो हमारा हीरो है वो एक बहुत ही अहम करदार म प्लाओं के जो ही जो हीरो होते हैं छोड़ा छिसमें हमारा हीरो अलग नजर आएगा थबाधर रिवेंज भी है ठोड़ा सामाजिक मैसेज भी है थोड़ा सिस्टम के खिलाब एक आवाज भी है तो इस फिल्म में आपको ये देखने को मिलेगा हमारे फिल्म भागे मिधाता है सर आपका परीचे जी जै सिंग जै सिंग कैसे जुड़े इस फिल्म से आप एजे पर्डूसर जी जा कहना चाहेंगे कैना चाहें कि हम अपने भाईयों के साथ जुड़े हुए हैं कुछ नया कलाकरों को जो बीच में लाना चाहते हैं कलाकारों को इनके साहरे जो छुटे हुए कलाकार पीछे हैं हमारे हमारे जी लेकिए उन लोगों को इन लोगों की बीच में ले जाना चाहते हैं यह हमारा उ करेंगे जैसे कि शार बताए आपको एक क्राइम ड्रामा है और सोशल और सेंसेटिव कंटेंट के ऊपर बेस्ड होगा वेलो जी आपके डबल खुशी है आज हाँ डबल खुशी है आप ही बता जी जे बिल्कुल बिल्कुल आज हमारे फिल्म एक खास बात में आपको बताना चाहता हो कि हमारे साथ जो हमारे प्रोडूसर जैसिंग जी जो साथ में खड़े हमारे यह जैसिंग जी जिन्होंने हमने दोनों ने मिलके इसके पहले भी एक फिल्म की है जैमा बिंदिवासनी आज उस फिल्म का पोस्टर लांच है फर्स्ट लुक लांच है और आज ही हम लोगों ने एक डिश्राइट किया लिया कि हम आज एक अपनी अगली अगले प्रोजेक्ट अगले फिल्म की प्लानिंग जो कि बहुत जल्द मुझे लगता है कि 25 अक्टूबर या जादा सा जादा एक नौंबर तक हम लोग शूटिंग लोकेशन पर होंगी जिसकी शूटिं उनके मौरत है वह फिल्म के जो हमारे लेखक राइटर मतलब कथा पटकथा संबाद जो कह लीजे वो हमारे बीरू ठाकुर जी का है कम उमर में इन्होंने बहुत अच्छा प्रयास किया है बहुत लेट जुड़े हम लोग लेकिन जब मैं जुड़ा इनसे बाते की इनको सम पैकेज जो हमारे इस फिल्म के लिए दिया है वह बहुत ही शांदार है कोई खास नौकसद आज नौरातरी का पहला दीन है जैमा बिंदवासनी का फस्ट लूग आगया क्या ट्रेलर आजाएगा नौरातरी के बीच पे फिल्म जैमा बिंदवासनी का ट्रेलर तो कितना आप कॉम्टेवल थे बेलों जी के साथ काम तक परसेंट पूरा वरोसा है क्या कमिया रहे हैं कि माता का असिरवाद हम लोगों के लिए हैं और माता के आशिरवाद से ही आज भाग विदाताम करने जा रहे हैं पिलू भहिया वगरे सब्सक्राइब हम लोगों का एक हमारे भया के अंदर हर तरीके का मिजाज है जिस तरीके का जनता चाहेगी वो मिजाज है मैं बतार डरिकर जो हूँ मैं क्या परिशान करूँगा एक तो सबसे पहले हमारी भुजपूरी सिनेमा का जो एक लिमिटेड बजट होता है तो उस लिमिटेड बजट के अंदर हमें काम करना पड़ता है और सबसे बड़ी बात ये है कि उस लिमिटेड बजट में हमें क्रियेशन बहुत जादा दिखाना होता है क्रियेटिवीटी के हद जो हमें हमारे अंदर जो खुजली होती है वो उसको भी शांत करना होता है तो इस क्रम में अगर कही तनाओ दबाओ होता है तो अलग बात है लेकिन हमारी कोशिश यही होती है कि हम बहतरीन तरीके से काम करते रहें और अच्छा कभी हमारे प्रोडूसर को तकलीफ ना हो जो हमने बजट डिसाइट किया उस बजट के अंदर सिनेमा को समाप्त किया जाए जो समय निर्धारित है उस समय के अंदर फिल्म को खतम किया जाए हाँ प्रेसर यह जरूर होता है कि हमें कम समय में क्रेटिवीटी करने के लिए बहुत जादा डबल शिप्ट में काम करना पड़ता है तो यह सब प्रेसर तो रहता है यही सब चीजे हैं बाकी हमारी कोशिश यही होगी कि हम एक बैतरीं चिनेमा फिर से आप लोगों के बीच लेकर आए क्योंकि आप सब का प्यार जो हमारे दर्शक जनता हमारे मीडिया कर्मी जितने हैं इनका प्यार हमें सुरू से मिलता रहा है मेरे जितने सिनमा है जितने फिल्मे है जो अब तक रिलीज हो गई है उन सब को हमारे जनता जनारदन का बहुत सारा प्यार आशरवाद मिला है मुझे बहुत खुशी होती है जब कोई मिलता है और मेरे फिल्मों की चर्चा करके उसके बारे में बखान करता है कि ने भीज़ा आपके ये फिल्म मुझे बहुत अच्छी लगी तो मुझे बहुत सुखद आनवुदी होती है धर देवाद चीक